Welcome to CARB ACADEMY और आज की इस वीडियो में क्लास आठवीं का जो गणित है, Prashnawali 2.1 और Prashnawali 2.2 दोनों Prashnawali का हम इस वीडियो में जो एग्जाम्पल दिया है, उदाहरण दिया है, उस सारे क्वेश्चन को कराने वाले हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो में Prashnawali 2.1 और 2.2 दोनों Prashnawali का एग्जाम्पल उदाहरण बताने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, ज़्यादा देर नहीं लगाएंगे। देखिए पहला उदाहरण है कि हल कीजिए दो एक्स माइनस तीन बराबर एक्स प्लस दो। ठीक है, यानी यहाँ से सिर्फ आपको एक्स का मान निकाल देना है। ठीक है, तो कैसे बनाओगे सोचो, बना सकते हो आप लोग? बिल्कुल बना सकते हो, बहुत ही आसान है। देखो सबसे पहले तो लिखेंगे हल, हल, ठीक है, जो दिया रहता है ना उसको एक बार लिख दिया करो। टू एक्स माइनस थ्री बराबर एक्स प्लस टू दिया है, उसको मैंने लिख दिया। अब देखो इसको आगे हल करेंगे, और याद रखिएगा जब बीच में बराबर का साइन होता है तो इम्प्लाई डेट का साइन भी देना जरूरी होता है। ठीक है, देखो तो ये टू एक्स है और ये प्लस है, बराबर की साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, बराबर ये दो है और ये माइनस है, बराबर की साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है सबको? अब देखो ये दो एक्स में से एक्स घटाएंगे कितना आएगा, एक्स आ जाएगा, बराबर दो और तीन कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। दो और तीन कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो देखो दो एक्स में से एक्स गया एक्स, और दो और तीन पाँच, एक्स का मान कितना आ गया, पाँच आ गया। बस यही तो करना था, इतना आसान है प्रश्न। ठीक है, आइए इसका अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो है कि हल कीजिए कि पाँच एक्स प्लस सात बटा दो बराबर तीन बटा दो एक्स माइनस चौदह। ये आपका प्रश्न है। ठीक है, इनको मैं कैसे हल करूंगा, देखिए सबसे पहले लिखेंगे हल, सबसे पहले लिखेंगे हल क्या है, पाँच एक्स प्लस सात बटा दो बराबर तीन बटा दो एक्स माइनस चौदह। ठीक है, ये हमारा प्रश्न दिया हुआ है। अब मैं इसको हल करूंगा कैसे भाई, जो एक सोलह है ना उनको एक साथ, ये पाँच एक्स है और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस आ जाएगा, ये पाँच एक्स का पाँच एक्स और ये प्लस है ना बराबर किस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, बराबर में क्या है माइनस चौदह, तो माइनस चौदह। अब ये प्लस है बराबर किस साइड जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस सात बटा दो। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ नहीं तो आप एक लिख सकते हो, यहाँ भी कुछ नहीं तो आप एक लिख सकते हो। अब क्या करेंगे, देखो एक और दो का एलसीएम लेंगे, क्या होगा, दो होगा। अब एक में दो से भाग देंगे दो बार में, दो और पाँच से करेंगे ये हो जाएगा दस एक्स माइनस, इसको भाग देंगे एक बार में, एक और तीन एक्स ले करेंगे ये हो जाएगा तीन एक्स बराबर, एक और दो का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, दो होगा, इसको भाग देंगे दो बार में, दो और चौदह से करेंगे माइनस अट्ठाईस।
माइनस अट्ठाईस हो गया। माइनस इसको भाग देंगे एक बार में, एक और सात से करेंगे तो ये हो जाएगा सात, ठीक है। अब देखो दस में से तीन जाएगा, क्या हो जाएगा सात एक्स बटे दो हो गया बराबर माइनस अट्ठाईस और माइनस सात कितना हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा अट्ठाईस और सात दो तीस पैंतीस, कितना होगा पैंतीस। और यहाँ देखो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और बड़ा का साइन माइनस है तो माइनस ही लिखेंगे, माइनस पैंतीस बटा दो हो गया, ठीक है। अब देखो अब क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, दो और सात एक्स को गुना करेंगे ये हो जाएगा चौदह एक्स बराबर माइनस पैंतीस और दो से करेंगे माइनस सत्तर हो जाएगा। अब एक्स में चौदह क्या कर रहा है गुना, एक्स में चौदह क्या कर रहा है गुना, बराबर में जाएगा तो भाग कर देगा तो ये हो जाएगा बट्टे में चौदह, चौदह पाँचे सत्तर। देखो एक्स का जो मान आ गया माइनस पाँच आ गया, ये आपका फाइनल आंसर हो गया, ठीक है, समझ में आया। तो ये था Prashnawali दो दशमलव एक में दो उदाहरण था, एक और दो मैंने सॉल्व कर दिया। अब Prashnawali दो दशमलव दो का भी इसी में हल करेंगे। देखिए प्रश्न संख्या तीन जो है ना, ये है Prashnawali दो दशमलव दो का उदाहरण में, ठीक है। इनको क्या करना है, हल करना है, हल करके इसको जांच भी करना है। आइए हल करते हैं पहले, उसके बाद जांच करेंगे सही है या नहीं है। जो दिया है पहले उसको लिख लिया करो, छः एक्स प्लस एक बटे तीन प्लस एक बराबर एक्स माइनस तीन बटा छः, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ नहीं तो आप वन लिख सकते हो। तो देखो तो तीन और एक का एलसीएम क्या हो जाएगा, तीन और एक का एलसीएम तीन, इसको भाग देंगे एक बार में, एक और ऊपर से करेंगे तो भाई ज्यों का त्यों ही होगा क्योंकि एक से कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक और तीन से भाग देंगे तीन, तीन और एक से करेंगे तीन, बराबर एक्स माइनस तीन बटा छः हो गया। अब क्या करेंगे, ये छः एक्स तीन और एक चार अब बटे तीन बराबर एक्स माइनस तीन बटा छः। अब यहाँ से देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तिरछा तिरछी गुना कर देंगे, छः जो है ना इसमें गुना करेगा तो छः इंटू छः एक्स प्लस फोर बराबर ये तीन है ना जाकर इसमें गुना कर देगा तो ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस तीन, ठीक है। अब यहाँ पर देखो छः को छः से करेंगे छत्तीस एक्स प्लस छः को चार से करेंगे चौबीस बराबर तीन को एक से करेंगे तीन एक्स, तीन को माइनस तीन से करेंगे नौ। अब यहाँ देखो ये छत्तीस एक्स और ये प्लस है, बराबर के साइड जाएगा तो माइनस, बराबर है माइनस नौ, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस चौबीस। यहाँ से देखो छत्तीस में से तीन जाएगा, तैतीस एक्स बराबर, इनको जोड़ेंगे चौबीस छत्तीस, ये भी हो जाएगा तैतीस, माइनस माइनस प्लस और बड़ा का साइन माइनस है तो माइनस, एक्स बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस तैतीस बटा तैतीस, क्योंकि गुना कर देगा तो भाग कर देगा एक बार में, यानी एक्स का जो मान आया माइनस एक आ गया। क्या आ गया? माइनस एक आ गया। अब ये जो एक्स का मान जो माइनस एक आया है, अब इसको क्या करेंगे, इसको हम जांच करेंगे। कहाँ पर? इसमें रख करके लिखेंगे अब जांच, इसको जांच भी करना है, ठीक है। अब जांच क्या है, छः एक्स प्लस एक बटे तीन और प्लस एक बराबर एक्स माइनस तीन बटा छः, ठीक है। अब देखो, अब मैं क्या करता हूँ कि जो हमारा x का जो मान, x का जो मान माइनस वन आया है ना, उसको मैं पुट कर दूंगा, लिखूंगा x का मान, ये समीकरण एक है, ठीक है, लिखूंगा कि x का मान समीकरण में देने पर, समीकरण में देने पर, ठीक है, x का मान समीकरण में देंगे तो x का मान क्या है, माइनस वन है ना, तो देखो ये हो जाएगा छः गुना माइनस एक प्लस एक बटे तीन और प्लस एक बराबर माइनस एक माइनस तीन बटे छः। अब क्या हो जाएगा, माइनस छः प्लस एक बटा तीन प्लस एक बराबर, ये देखो माइनस एक माइनस तीन बटे छः। अब इसको मैं क्या करता हूँ, माइनस छः और एक माइनस पाँच हो जाएगा, पाँच बटा तीन प्लस एक बराबर माइनस चार बटा छः। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, तीन और एक का एलसीएम तीन, भाग देंगे एक बार में एक और माइनस पाँच से करेंगे माइनस पाँच, अब प्लस इसको भाग देंगे तीन, ये हो जाएगा इतना बराबर माइनस चार बटा छः। अब ये देखो माइनस पाँच और तीन माइनस सॉरी माइनस पाँच और तीन कितना हो जाएगा, माइनस दो बटा तीन, इसको कटा दो, दो दूनी के चार, दो तिहाई छः, माइनस दो बटा तीन। देखो दोनों क्या आ गया, बराबर आ गया, यानी जांच हमारा सही है, ठीक है। तो ये हमारा प्रश्न संख्या जो उदाहरण संख्या जो तीन था वो भी कंप्लीट हो गया। अब उदाहरण संख्या चार देखिए, चार क्या है कि हल कीजिए और ये दिया हुआ है, बहुत ही मस्त प्रश्न दिया है, सबसे लॉन्ग प्रश्न यही है, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, जो दिया है उसको लिख लूँगा, माइनस पाँच एक्स माइनस दो टू एक्स माइनस सात बराबर two three x minus one plus सात बटे दो, ओके। अब यहाँ देखिए क्या करते हैं, ये पाँच एक्स का पाँच एक्स माइनस ये दो को दो से गुना कर देंगे माइनस चार एक्स, ये माइनस माइनस प्लस सात दूनी चौदह, ये दो तीन छः एक्स, दो और माइनस एक से करेंगे माइनस दो, अब प्लस सात बटा दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए आगे इसको सॉल्व करता हूँ तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले देखो पाँच एक्स में से चार एक्स जाएगा, कितना हो जाएगा एक्स, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस छः एक्स बराबर, ये माइनस दो है अब प्लस सात बटा दो है, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, ठीक है। अब यहाँ से आ जाएगा, घटाएंगे तो माइनस पाँच एक्स बराबर, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, एक दो एक का एलसीएम क्या हो जाएगा दो, भाग देंगे दो बार में दो और दो से करेंगे माइनस चार प्लस, इसको भाग देंगे एक बार में एक और सात से करेंगे सात माइनस, इसको भाग देंगे दो बार में दो और चौदह से करेंगे ये हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। अब ये देखिए माइनस पाँच एक्स बराबर ये माइनस चार और माइनस अट्ठाईस माइनस बत्तीस, ठीक है। अब बत्तीस में से सात घट जाएगा, बत्तीस में सात घट जाएगा तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस बटे दो। और एक बात कि ये माइनस माइनस क्या होगा, ये माइनस है और माइनस है ना, तो माइनस और माइनस ऐड होगा, मेरे को मिस्टेक हो गया, देखो माइनस चार और माइनस अट्ठाईस माइनस बत्तीस, अब माइनस बत्तीस में से सात घटाएंगे तो क्या होगा पच्चीस, सही है यार, लेकिन बड़ा का साइन माइनस था तो माइनस रखेंगे, सही बनाए हैं, वाह अच्छा किए, कोई बात नहीं। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, दो और माइनस पाँच से करेंगे दस एक्स बराबर, इनको करेंगे तो माइनस पच्चीस, ए माइनस और ए माइनस कट गया, यहाँ से एक्स बराबर करेंगे तो पच्चीस बटा दस हो जाएगा, पाँच से दो बार में कटा देंगे, पाँच को इसको पाँच बार में, यानी एक्स का जो मान आया पाँच बटा दो आ गया। अब इसको क्या करेंगे, जांच लिखेंगे, अब जांच क्या है आपका पाँच एक्स माइनस दो इंटू दो एक्स माइनस सात बराबर दो तीन एक्स माइनस एक प्लस सात बटा दो, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक्स का मान एक्स बराबर पाँच बटा दो, एक्स का मान पाँच बटा दो देने पर, ठीक है, इस समीकरण में तो क्या हो जाएगा, पाँच गुना पाँच बटा दो माइनस दो, दो गुना पाँच बटा दो माइनस सात बराबर दो तीन गुना पाँच बटा दो माइनस एक और प्लस सात बटा दो।
अब यहाँ देखिए, पचास पच्चीस पच्चीस बाटा दो माइनस दो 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 कट गया, पाँच माइनस सात बराबर। ये दो दो तीन पाँच तीन पंद्रह बटा दो माइनस एक और प्लस सात बटे दो। यहाँ से अब क्या करता हूँ मैं, ये पच्चीस बाटा दो, इनको गुना कर देंगे, पाँच दूनी दस, माइनस माइनस प्लस सात दूनी चौदह, इनको गुना करेंगे तो पंद्रह दूना तीस बटा दो माइनस दो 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 सौ एक से करेंगे दो और प्लस सात बटा दो। अब यहाँ से क्या करेंगे, सबका ले लेंगे एलसीएम, इनका भी एक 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 एलसीएम, दो और दो एक एक एलसीएम दो, ये पच्चीस हो जाएगा, दो बार में दस दूनी बीस हो जाएगा, ये दो बार में सात चौदह दूनी अट्ठाईस हो जाएगा। दो एक दो का एलसीएम दो और ये हो जाएगा तीस, भाग देंगे दो बार में दो दूनी के चार और प्लस ये हो जाएगा सात। अब इनको जोड़िए तो पच्चीस में से बीस जाएगा पाँच और अट्ठाईस, ये हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस बटा दो बराबर। ये देखिए तीस में से आ, नहीं इसको करिए, सात में चार जाएगा तीन, तीन और तीस तैंतीस, तैंतीस बटा दो, देखिए दोनों बराबर आ गया। ये देखिए हमारा प्रश्न कंप्लीट होता है। तो जितना भी उदाहरण था सारे उदाहरण हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। अब हम लोग प्रश्नावली को सॉल्व करेंगे। Thank you so much.